भारत के हिमवीर ITBP का जवान तपोवन टरनल में लगातार रेस्क्यू अपरेशन में जुटे वे है और साथ इसाथ एरियल सर्वे भी किया गया है आसपास के इलाके का गलेशर के आसपास भी कई ऐसी तस्वीर ITBP को मिली है जो कि चिंता पैदा कर सकती है तो जो यह नंदा देवी साइट से जो नाला आ रहा है वो कहीं कहीं पर उसमें पानी रुका हुआ है अब वो कितना पानी है वो एक बार वहाँ डिटेल में जाके पता लगेगा लेकिन काफी सारे ऐसे दो तीन ऐसे पोकेट से जहाँ थोड़ा थोड़ा पानी रुका हुआ है और इसकी वज़से जो फ्लो है धोली गंगा और रिशी गंगा का वो काफी कम है अभी जो यूजरी देखा जाता है उससे तो उसको थोड़ा सा मद्दे नजर रखते हुए कल हमारी एक टीम गई थी और उन्होंने जाकर रेरियल सर्वे किया है उस पूरे इलाके का और ये तस्वीरें दिखा रही हैं कि कई सारे पॉकेट से जहां ब्लू वाटर हमको दिख रहा है जैसे कि अब बोलते हैं कि एक डेम जैसी सिती बन जाती है छोटी लेकिन वह कितनी चिंता की बात है और कितना उससे थ्रेट है वह असेस्मेंट के बाद पता चलेगा बिकोज हेलिकॉप्टर की जो हाइड थी काफी ज्यादा थी और वो जो वैली है बहुत नेरो वैली है तो उसको देखते हुए हमारा ये आइडिया है कि टीम जोलोजिस्ट की और बाकी लोगों की वहाँ पर पहुंचेगी और वो लग पहुंचके एक आइडिया बढ़ अभी प्रसासन की तरफ से हमारी तरफ से हमारी जो कोशिश है कि साधान रहा जाए और साथी साथ जो रेस्क्यों फट से नीचे की तरफ उनको भी उसको भी स्पीड अप किया जाए चुकि वह ड्रिलिंग का काम चल रहा है वहां पर उसको देखते हुए हमने लुक लिचर के पास अभी भी पानी खटा है देखिए उसको फिजिकली देखना बहुत जरूरी है जाकर और इरिया थोड़ा सा चुकि माउंटेनस है हाइट्स भी मुझे लगता है कि दस हजार आठ हजार नौ हजार फीट की हाइट अलग-अलग जगों पर है मोरेन होता है इसी कोई ऐसा एमिनेंट थ्रेट तुरंद नहीं दिख रहा है लेकिन आने वाले समय में हो सकता है इसको हलके में निली जा सकता है गंबीरता से लिना पड़ा पारिश हो या मान लीजे कोई एकुमुलेशन हो या ऐसी कोई लैंड्सलैट की स्थिति बनती है तब ऐसी संभ करते रहते कोई ऐसा कदम उठाए जा सके ताकि कि किसी भी स्थिति में दुबारा से ऐसी आपदा जैसी आहलत ना पैदा हो सके इस पानी की वज़ती है कि हम लोग उसको देख रहे हैं अगर ऐसा स्थिति कुछ बंती भी है तो हमारे लुकाउट से हमारे अरली वार्निंग होगा फिलाल कोशिश यह रहेगी कि लिकन उसको ठीक किया जाए बहुत जल्दी